नमस्कार दोस्तों बोलनी ट्रेंड में आपका स्वागत है आज हम आपको बताइं की साल 1994 में रिलीज हुई फिल्म दिलवाले में काम करने के लिए अभिनेता अजय देवगन और सुमीर शेटी में से किसने अधिक फीसली थी अजय देवगन, रवीना टंडन और सुमीर शेटी जैसे बहतरीन कलाकारों से सजी दिलवाले फिल्म को दर्शकों ने काफी पसंद किया था हैरी बबेजा के निर्देशन में बनी बहतरीन फिल्म दिलवाले ने बॉक्स ओफिस पर शांदार कमाई की थी तो चलिए हम आपको बताते हैं दिलवाले फिल्म में काम करने के लिए अभिनेता अजय देवगन और सुमीर शेटी में से किसने अधिक फीसली थी नबे के दशक में अभिनेता सुमीर शेटी एक फिल्म में काम करने के लिए करीब 30 लाक रुपे तक फीसलेते थे तो वहीं अभिनेता अजय देवगन नबे के दशक में एक फिल्म में काम करने के लिए करीब 35 से कंड 40 लाक रुपे तक फीसलेते तो ये बात ते हैं कि साल 1994 94 में रिलीच हुई फिल्म दिलवाले में काम करने के लिए अभिनेता अजय देवगन ने सुनी शेक्टी से अधिक फीसली होगी। ज्यादा जानकारी के लिए इस लाल बटन को दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को दबाना न भूलें एक दम फ्री है।